वारदात, जमा अट्ठारह हज़ार रुपये नहीं मिलने पर एजेंट को पीटा। जी हाँ दोस्तों, आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की ये एक ऐसी बैड न्यूज़ जो हमारे पास एक दिन पहले, यानी कि ये बालोद की बड़ी खबर खबर है कि निवेशक वह दोस्त के खिलाफ जुर्म दर्ज, जाँच शुरू। बड़ी खबर, कंपनी में जमा अट्ठारह हज़ार रुपये दो साल बाद भी नहीं मिलने के बाद ग्राम कुम्हारा खान में पत्नी को गाली गलौच और पति से मारपीट करने पर निवेशक व उसके दोस्त के खिलाफ गुरूर थाने में धारा दो सौ चौरानवे, तीन सौ तेईस और चौंतीस और पाँच सौ छः के तहत अपराध दर्ज किया गया है। दुर्जन राम साहू ने बताया कि दो साल पहले मैं Adarsh credit cooperative society multi state company Gujarat की संस्था धमतरी शाखा में एजेंट का काम करता था। 2018 में ग्राम भर्री भाव निवासी अनिल कुमार साहू कंपनी में अट्ठारह हज़ार रुपये जमा किया था। यह राशि 2019 में निवेशक अनिल कुमार को मिलनी थी, लेकिन अब तक नहीं मिल, मिला है, यानी कि अब तक पैसा नहीं मिला। इसी बात को लेकर रविवार को अनिल कुमार साहू मेरे घर के पास पास जाकर पत्नी सरिता साहू को कहने लगा कि तुम्हारा पति कहाँ है, पैसा जमा कराया है, वह वापस नहीं कर रहा है, गाली गलौज भी की। मेरी पत्नी ने बताया कि पति मोहन व फूड कुम्हार खान में काम करता है। इसके बाद अनिल अपने दोस्तों के साथ शाम साढ़े सात बजे आकर मुझे मिले, मील से बाहर बुलाया, यानी कि जिस फैक्ट्री में काम करते थे वहाँ साढ़े सात बजे वो पहुँचा और मील से बाहर बुलाकर गाली गलौज करते हुए मारपीट की और पैसा वापस नहीं करोगे तो जान से मारने की तक धमकी देकर चला गया। तो दोस्तों, ये आदर्श क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के एजेंट और निवेशकों के हालात कितने यहाँ पर गंभीर बनते चले जा रहे हैं, लेकिन सरकार इन सबसे अनजान है और चुप्पी साधे हुए है और मुख दर्शक बनकर हर एक वारदात को देख रही है, समझ रही है, लेकिन उसके इन सब का कोई हल अभी तक नहीं निकला। तो हमारा इस वक्त जो आपके लिए ये न्यूज़ देने का मतलब था सिर्फ ये था ताकि सभी निवेशक और एजेंटों को ये पता चल सके कि इस तरीके की जो निवेशक और एजेंटों में वारदातें हो रही हैं। तो दोस्तों, ऐसा ना करें, पैसा सरकारी प्रक्रिया में फंसा है, ना कि एजेंटों की जेब में गया है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं। मिलता है फिर किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए यूएस।